रॉंक्टे खड़े कर देने वाली ये कहानी है 36 साल के एक पाइलेट की जो 5 हपतों तक एमजन के खतरनाक जंगलों में फसे रहने के बाद वापिस लोटा है मौत को मात देकर वापिस लोटे इस पाइलेट का नाम है एंटोनियो उन्होंने 28 जनवरी को अपने प्लेन के साथ उडान भरी थी लेकिन अचानक प्लेन गायब हो गया था फिर पाइलेट की तलाज शुरू हो जाती है और कुछ घंटों बात पता चलता है कि प्लेन क्रैश हो चुका है फिर पाइलेट को खोजने के लिए रेस्क्यो ओपरेशन किया जाता है प्लेन क्रैश होने के बाद पाइलेट Amazon के घंए जंगलों में भास चुका था Amazon के जंगल में अकेले ठसना मतलब मौद के साथ आंख मिचौली का खेल खेलना होता है मगर पाइलेट चलता रहा और उसके पास कोई ऐसा साधन नहीं था जिससे वो बाहरी दुनिया से संपर्क साथ पाता हिम्मत हारता तो मौत के मूँ में जाता मगर पाइलेट एंटोनियो ने हिम्मत नहीं हारे उसने एमाजन के घने जंगल से निकलने के लिए रास्ता खोजना शुरू कर दिया वक्त बीतने लगा और पाइलेट को लगने लगा कि उसे मरा हुआ मान कर अब रेस्क्यू अभ्यान भी बंद किया जा चुका होगा लहाजा पाइलेट के सामने अकेले किसी भी तरह जिन्दा रहने की चुनाती थी एमाजन के खतरनाक जंगल में बिना खाने के जिन्दा रहना के लिए असान नहीं था हलांकि उन्होंने हार नहीं मानी और किसी तरह गुजर बसर करते रहे पांच हपतों तक उन्होंने चिडिया के अंडे और जंगली फल खाए ताकि वो जिन्दा रहे और अपने घर वापिस लोट सके दूसरी तरफ रेस्क्यू टीम एंटोनियों को खोज रही थी करीब 36 दिनों बाद लापता एंटोनियों को खोज ही लिया गया इस तरह जीने की इच्छा शक्ती और रेस्क्यू टीम की मदद से एंटोनियों अपने घर कुशल पूर्बक लोटे डॉक्टर्स ने भी अपनी जांच में उन्हें एकदम स्वस्थ पाया है हम उनकी हिम्मत को सलाम करते हैं